नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Prakash EDUTECH में। तो गाइस यार UP Scholarship 2022-23 और डीडब्ल्यू से बड़ी अपडेट मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं Last Date की रिगार्डिंग, यानी कि Last Date का बढ़ना आप मान के चलो कि लगभग कंफर्म समझिए या फिर 100% श्योर हो जाइए Last Date बढ़ने की रिगार्डिंग। और आपको ये भी बता दूं, इस दिन से आएगी छात्रवृत्ति, तो छात्रवृत्ति को लेकर भी क्या अपडेट है, क्योंकि छात्रवृत्ति जल्द आपकी आने वाली है, यानी कि दिसंबर में ही आपकी छात्रवृत्ति आना शुरू हो जाएगी। लास्ट दिसंबर में नहीं तब कब, उसको बताने वाला हूँ। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि 80% लोग ऐसे हैं जो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो जल्दी सब्सक्राइब करें और दोस्तों में से शेयर कर, पुराने हैं तो लाइक ठोक दें। चलिए वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले आपको बता दूं कि एडमिशन के कार्य के चलते जो छात्रवृत्ति था उसके दोबारा से phase two phase one form आने में कन्फ्यूज़न हुआ। आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाओ, वीडियो सेक्शन में मैं कोशिश करूंगा आई बटन में लिंक दे दूं। मैंने कल की डेट में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो UP Scholarship का अपलोड किया था। इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद उसको देख लोगे, यूट्यूब पे कहीं कोई वीडियो देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, लिख के रख लो। बाकी का आपको बता दूं यहाँ पे कि <clears throat> DW के अधिकारी ने साफ साफ कहा है कि दिसंबर के पहले सप्ताह में Last Date यानी कि फेज़ टू के लिए छात्रवृत्ति फॉर्म भरने के लिए पोर्टल फिर से दोबारा ओपन कर दिया जाएगा। और ये तमाम छात्र जो पोर्टल ओपन होगा, जो अभी तक नहीं भर पाए फिर जिनका आधा अधूरा है, वो उसके आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। बस एक खामियाजा उनको भुगतना होगा, सिर्फ एक नुकसान है। नुकसान ये है कि गाइज आपको बता दूं कि इन छात्रों का छात्रवृत्ति जो है वो फरवरी में आएगा, यानी कि फरवरी में Scholarship आएगा और थोड़ा बहुत डिले होगा, यही बस अंतर है, बाकी कुछ नहीं। बाकी छात्रों का दिसंबर में ही छात्रवृत्ति आना शुरू होगा। तो कितने दिसंबर से, कैसे, कब, सारी चीज़ें चलिए नोटिस के माध्यम से बता। तो यहाँ पे डीडब्ल्यू के द्वारा जो नोटिस जारी हुआ था उसको मैं दिखा देता हूँ आपको कि चौदहवें नंबर पॉइंट पे आप देखोगे, जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर लाख डाटा के आधार पर एनआईसी की राज्य इकाई से मांग सृजित कराना, ये कार्य कब तक होगा? 10 दिसंबर तक, समझ गए। और पंद्रहवां पॉइंट अगर आप लोग देखोगे तो आपको मैं पंद्रहवां पॉइंट भी दिखा देता हूँ। जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर के लाख डाटा के आधार पर ई पेमेंट के तहत पीएफएमएस प्रणाली के थ्रू छात्रों का जो पैसा है, धनराशि, वो अंतरित किए जाना, यानी कि बैंक अकाउंट में भेजे जाना। और ये प्रक्रिया कब से होगा? <clears throat> 15 दिसंबर 2022 से, यानी कि 15 दिसंबर से ही छात्रों की छात्रवृत्ति उनके बैंक खातों में भेजे जाने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। तो सवाल ये उठता है कि ठीक है भाई, अगर 15 अक्टूबर 15 दिसंबर से भेजी जाएगी तो ये किन छात्रों का है? तो सबसे पहले आपको अभी डाउट क्लियर कर दूं कि ये प्री मैट्रिक के छात्रों की मैं बात कर रहा हूँ। पोस्ट मैट्रिक वालों का क्या होगा कि पोस्ट मैट्रिक वालों का जो भी है उनका आएगा 28 दिसंबर से, समझ गए। प्री मैट्रिक का आएगा 15 दिसंबर से। तो किसी प्रकार का डाउट नहीं होना चाहिए, डाउट कन्फ्यूज़न सबको हटा दो, क्योंकि अगर आप अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाते हो या फिर जो पहले से जुड़े हैं उनको मालूम है कि खबरें यहाँ आपको ऑथेंटिक मिलेंगी। 10 से 12 डीडब्ल्यू अधिकारियों का कॉन्टैक्ट नंबर है, जिनसे मैं रेगुलर बेसिस पे कंसल्टेंट करता रहता हूँ, बात करता हूँ, कॉन्टैक्ट करता हूँ, जिससे कि आपको जेन्युइन अपडेट जो है वो प्रोवाइड कर सकूँ। यूट्यूब पे शायद ही ऐसा कोई बंदा है, समझ गए। और दूसरी बात अगर आपको बता दूं कि वो ये है कि आपको किसी प्रकार से गुमराह नहीं किया जाएगा। जो भी अपडेट होगा, देखिए एक हफ्ते पहले भी मैंने बता दिया था Last Date लास्ट में बढ़ेगा, और फिर तीन दिन बाद आर्टिकल भी आ गया था कि Last Date एडमिशन का कार्य जो है वो चल रहा है, तो इसके कारण Last Date में डिले हो रहा है, समझ गए। तो घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि फर्स्ट ईयर वालों का भी साथ में भर पाएँ, इसलिए पोर्टल को ओपन करने में डिले किया जा रहा है। I hope आप सारी चीज़ों को समझ गए होंगे। चलिए अब आपको कहाँ से फॉर्म भरना है इसके बारे में बता साथियों, अगर आपको छात्रवृत्ति का फॉर्म भरना हो गया या फिर आपको क्या काम करना है, करेक्शन का पोर्टल एक्टिवेट हुआ नहीं हुआ, इन सारी चीज़ों के लिए आपको क्रोम पर बोर्ड्स एग्जाम टाइप करके सर्च कर देना है। जैसे आप सर्च करोगे तो यहाँ पे आप UP scholarship online form, यहाँ पे आप UP scholarship का फॉर्म भर सकते हो। जैसे पोर्टल एक्टिवेट होगा, यहाँ से आप अपना Status चेकआउट कर सकते हो। तो यहाँ पे पेमेंट Status पे साथियों आप जैसे ही क्लिक कर दोगे, आपको बता दूँ कि यहाँ पे जैसे आप क्लिक करते हो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाएगा, जहां से आपका जो सी भी कोर्स कैटेगरी है उसको सिलेक्ट कर लेना है। फ्रेश हो, रिन्यूअल हो, आ, इस सारी चीज़ों को सिलेक्ट करने के बाद अपना registration number, date of birth और पासवर्ड जो है उसको फिलअप करके आप जैसे ही सबमिट पर क्लिक करते हो आपका Status जो है वो शो आउट होना शुरू हो जाएगा। मगर अभी Status जो है वो 2022 का शो हो रहा होगा, अब मतलब 21-22 का, 22-23 का Status दिसंबर के मिड में शो आउट होना शुरू होगा। बिल्कुल परेशान नहीं होना है। करेक्शन के रिगार्डिंग अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न है, प्रॉपर वीडियो चाहते हो तो इस वीडियो पे जल्दी से जल्दी सौ लाइक ठुकवा दो, सौ लाइक, और जो लोग नहीं सब्सक्राइब किए हैं सभी लोग सब्सक्राइब कर लो। अभी मैंने करेक्शन के रिगार्डिंग भी ऑफिशियल अपडेट जो है वो लेके आना है और सारी चीज़ें बताना है। तो I hope कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। चलिए थोड़ा सा और इन्फॉर्मेशन आपको दे देते हैं। तो साथियों यहाँ पे सारी चीज़ों का साफ साफ मेंशन आउट होना इस बात की कंफर्मेशन देता है कि आप लोग को बता दूं ये डीडब्ल्यू के द्वारा ऑफिशियल नोटिस मैं दिखा रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि कोई भी इधर उधर का नोटिस आपको दिखा दूँ, समझ गए। बाकी का आपको बता दूं कि आपका करेक्शन जो है उस पर भी जल्द कार्य होगा, मैंने कहा एक वीडियो जल्द ला दूंगा। और अगर आपको कोई डाउट है, आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हो, Status के रिगार्डिंग कहाँ से कैसे चेक करना है, करेक्शन के रिगार्डिंग कब आएगी उसके रिगार्डिंग, Last Date बढ़ने के रिगार्डिंग, कमेंट करके कोई भी सवाल हो, कोई भी राय परामर्श हो, सब कुछ कर सकते हो। और इस वीडियो को दोस्तों में शेयर करना, क्योंकि आपका कार्य हो गया, अब आप दोस्तों में शेयर कर दो जिससे कि वो बेचारे भी टेंशन फ्री हो जाएं और अपना काम करें। और इसके पहले जो मैंने वीडियो अपलोड किया है UP Scholarship का, वीडियो सेक्शन में आप जाके देखोगे तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आई बटन में मैं लिंक भी दे दूंगा, ज़रूर से देखना, उसमें सारे डाउट आपके क्लियर कर दिया हूँ। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।